Hello my dear students, welcome to the my maths class. Today's topic is L C M, lowest common multiple. In the previous section we have learned about some H C F by prime factorisation method and division method. इसके पहले वाले सेक्शन में जो हमने पढ़ा था लेक्चर में कि कुछ एच सी एफ फाइंड करने के मेथड एच सी एफ के long division and prime factorisation से। अब बेटा यहाँ पर हम Lowest Common Multiple पढ़ेंगे। इस टॉपिक पर Lowest Common Multiple means L C M। अब आपको पता है कि मल्टीपल क्या होते हैं। मल्टीपल आपके वो होते हैं कि अगर जो भी, जिस भी नंबर का आप मल्टीपल फाइंड कर रहे हो उस नंबर पे किसी भी नेचुरल नंबर का, natural number means counting number, किसी भी नेचुरल नंबर का अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको कोई ना कोई प्रोडक्ट जो मिलेगा वो मल्टीपल होगा। इसीलिए कहते हैं देयरफॉर इनफाइनाइटली मेनी मल्टीपल्स। किसी भी नंबर के बहुत सारे मल्टीपल्स हो सकते हैं, क्योंकि आप किसी भी का, किसी भी नंबर पे मल्टीप्लाई कराते चले जाओगे तो आपको कुछ ना कुछ प्रोडक्ट वहाँ पर मिलेगा। जैसे 5 का मल्टीपल है तो 5 में 2 का कराया 10, 3 का कराया 15, ऐसे ही आप आगे कंटिन्यू अगर मल्टीप्लाई कराते चले जाओगे तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो आपका मल्टीपल हो जाएगा उस नंबर का। अब हमको यहाँ पर Lowest Common Multiple पढ़ना है। Lowest Common Multiple का मतलब कि L C M, शॉर्ट फॉर्म में अगर कहें तो L C M, the lowest common multiple of two or more numbers is the smallest common multiple of the given number. L C M का मतलब ये होता है कि एच सी एफ को अगर हम साथ लेकर चलें तो आपको पता है कि एच सी एफ में हम कॉमन फैक्टर निकालते थे, वहां पर फैक्टर की बात करते थे, लेकिन L C M में हम कॉमन मल्टीपल की बात करेंगे। फैक्टर और मल्टीपल दोनों में डिफरेंस है। एच सी एफ में हम फैक्टर फाइंड कर रहे थे, अब हम, अब हम यहाँ पर मल्टीपल फाइंड करेंगे। किसी भी मल्टीपल का जो नंबर्स 2 या 2 से ज़्यादा जो भी नंबर गिवन होंगी उसके मल्टीपल्स फाइंड करेंगे। फिर उसके बाद जो दोनों में कॉमन मिलेगा वो आपका L C M या Lowest Common Multiple होता है। अब यहाँ पर देखिए Lowest Common Multiple 2 टाइप्स में कर सकते हैं। First one is prime factorisation method and second one is L C M of long division method. तो अगर हम सिंपल सा एक एग्जांपल लें यहाँ पर, जैसे फाइव ले लिया, टेन ले लिया। अब इसके मल्टीपल्स अगर लिखें तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा fifteen, twenty, twenty five, thirty, so on, ये आपके आते चले जाएंगे। टेन का मल्टीपल्स लिख रहे हैं तो टेन वन जा टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ये आपके ऐसे मल्टीपल हो जाएंगे। अब बेटा यहां पर हमको देखना है कि Lowest Common Multiple, Lowest Common Multiple कि जहां पर फर्स्ट मल्टीपल आपको कॉमन दिख रहा हो, टेन टेन, दोनों में फर्स्ट नंबर टेन दिख रहा है, तो इसका जो Lowest Common Multiple आ जाएगा वो टेन आ जाएगा। लो, तो L.C.M इसका आपका टेन हो गया। तो ये कॉमन मल्टीपल की बात हुई हमारी। अब ऐसे ही अगर हम किसी भी नंबर के मल्टीपल्स हमको फाइंड करने हो, किसी भी नंबर्स के, वहाँ पर टू नंबर्स भी हो सकती हैं, थ्री नंबर्स भी हो सकती हैं और फोर भी हो सकती हैं, तो उसको हम टू टाइप्स में कर सकते हैं, prime factorisation method and long division method. दोनों मेथड से हम L.C.M फाइंड कर सकते हैं। उससे पहले आपको मल्टीपल आना चाहिए। मल्टीपल जैसे अभी हमने बताया कि किसी भी नंबर पे अगर आप किसी भी नेचुरल नंबर का मल्टीप्लाई कराओगे तो जो मल्टीप्लाई करने में हमको प्रोडक्ट मिल रहा है वो मल्टीपल कहलाएगा। जैसे फाइव था तो फाइव के हमें मल्टीपल लिखने थे फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी। ऐसे ही बेटा टेन के लिखने थे टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ऐसे हमने राइट किया। अब आपको चेक करना है दोनों में Lowest Common Multiple टेन मिल रहा है। अब आपका क्वेश्चन हो, उठ सकता है कि सर थर्टीन भी तो मिल रहा है दोनों में। तो बेटा हम आपको बता दें कि थर्टीन से पहले आपको टेन मिल रहा था, जो टेन आपका लोवेस्ट था, तो Lowest Common Multiple आपका टेन हो जाएगा। देख लीजिए इतना Lowest Common Multiple by prime factorisation by division method. अब देखिए बेटा उसी में से हम फर्स्ट टाइप आपका ले रहे हैं L.C.M by prime factorisation method. L.C.M आपको फाइंड करना है prime factorisation method से। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल में आए, आपके थ्री नंबर्स गिवन है। एग्जाम्पल में आपकी थ्री नंबर्स गिवन है। First one is forty, second one is thirty six and last one hundred twenty six. अब यहाँ पर आपका ये कंडीशन गिवन है, we have to find the L.C.M by prime factorisation method.
Prime factor factorisation method से हमको L.C.M फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम इसके प्राइम फैक्टर करेंगे। प्राइम फैक्टर करना आपको बहुत ईजिली आ जाएगा, क्योंकि इससे पहले आपने जो भी किया था एचसीएफ में उसमें भी प्राइम फैक्टर से किया था। तो प्राइम फैक्टर फाइंड करने के लिए हमने आपको बताया था कि डिविजिबिलिटी आपको लर्न होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए आप 40 है, 40 के प्राइम फैक्टर फाइंड करना है तो आप चेक करिए कि 40 आपका लास्ट में जीरो है, इट मीन्स 2 से डिवाइड हो जाएगा। टू टू जा फोर जीरो, फिर आपका लास्ट में जीरो है तो 2 की डिविजिबिलिटी में अगर यूनिट प्लेस पे आपका इवन नंबर मिलती है दैट मीन्स 0 2 4 6 8, तो वो नंबर आपकी 2 से डिवाइड हो जाएगी। तो इस पे करते हैं टू वन जा टू जीरो, अभी भी 2 से हो जाएगा, टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, ये आपको मिल गया। फिर 36 के करते हैं तो 36 के करने में आप देखिए 2 से डिविजिबल है, टू वन जा टू, टू एट जा थर्टी, टू एट जा सिक्सटीन। अब उसके बाद देखिए टू नाइन जा एटीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री। अब उसके बाद देखिए बेटा 126 के फैक्टर हैं, तो 126 के जब फैक्टर करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स। अब सिक्स थ्री नाइन होता है और 3 की डिविजिबिलिटी क्या होती है कि उसका जो भी डिजिट की फाइंड कर रहे हो जिस भी नंबर की, तो उसकी ईच डिजिट का हमको सम करना है। तो सम करने में हमको यहाँ पर मिला 6 और 3, 6 3 9 होता है और 9 इज डिविजिबल बाय 3। 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 टू जा 6, 3 वन जा 3। फिर आप देखिए 3 सेवन जा 21, 7 वन जा 7। अब आप यहाँ पर चेक करिए 40 के आपको फैक्टर मिल रहे थे 1 2 3 मीन्स 3 टाइम्स 2 और 1 5। फिर आप देखिए 36 है, 36 में आपको 1 2 3 मीन्स 2 टाइम्स आपको 2 मिल रहा था और 2 टाइम्स आपको 3 मिल रहा था। लास्ट में आपकी 126 है, 126 को हम देखें तो 1 टाइम्स 2, 2 टाइम्स 3, 7। अब बेटा यहाँ पर नेक्स्ट रूल क्या है, इतना तो आप सभी कर लोगे, बार-बार वही चीज़ कर रहे हैं प्राइम फैक्टर की, तो सभी के प्राइम फैक्टर सबसे पहले फाइंड कर लेना है, उसके बाद उनको उसी के सामने वैसे ही राइट कर दीजिए। अब इस पे देखिए कि सबसे ज़्यादा टाइम्स 2 किस में आया है, 2 तो आपका सब में आया है। तो प्राइम फैक्टर मेथड से जब आप L.C.M फाइंड करोगे तो आपको देखना है कि सबसे ज़्यादा 2 कितनी बार आया है, 1 2 3 1 2 1, तो सबसे ज़्यादा इसमें 2 आपको मिला 3 टाइम्स। तो जो 3 टाइम्स आपको 2 मिला उसको एक साथ पुट कर देंगे। ये वाले 2 आप नहीं पुट करोगे क्योंकि L.C.M में क्या होता है by prime, prime factorisation method, उसमें जितनी बार 2 सबसे ज़्यादा आता है जिस भी नंबर में, केवल उसी के 2 राइट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए 3 टाइम्स 2 था तो 3 टाइम्स हमने 2 राइट कर दिया। अब उसके बाद देखिए कि 3 सबसे ज़्यादा किस पे है, 1 2 1 2। अब इसमें भी 2 है, इसमें भी 2 है, तो किसी एक से राइट कर लीजिए, 2 टाइम्स हम 3 राइट कर सकते हैं। 5 आपका 1 टाइम्स है तो 5 सिर्फ 1 टाइम्स, 7 आपका 1 टाइम्स है तो 7 1 टाइम्स। अब इसको मल्टीप्लाई कराते हैं तो L.C.M जो आपका निकलेगा by prime factorisation method, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 3 जा 24, 24 3 जा 72 एंड 72 मल्टीप्लाई 5 करें अगर तो 5 2 जा 10, 5 7 जा 35, 1 36। अब इसमें 7 भी है, 7 का मल्टीप्लाई करिए 0, 7 6 जा 42 की 2 कैरी 4, 7 3 जा 21 तो 25। तो L.C.M बेटा जो आपको मिला 2520 is the required L.C.M of 40, 36 and 126 by prime factorisation method. ठीक है, आप इसको देख लीजिए एक बार, 40, 36 एंड 126 का L.C.M। ओके बेटा, फर्स्ट एग्जाम्पल था आपका। अब सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं, अभी prime factorisation method का ही है। सेकंड एग्जाम्पल आपका 84, 90 एंड 120। तो इसके सबसे पहले जो आपका prime factorisation में प्रोसेस होता है तो सबसे पहले आपको प्राइम फैक्टर करने हैं। तो प्राइम फैक्टर वहाँ पर करिए, तो हमने 84 का किया तो ये 2 से डिविजिबल होगा। क्यों 2 से डिविजिबल होगा? क्योंकि जो डिविजिबिलिटी बाय 2 होती है उसके यूनिट प्लेस पर आपका कोई इवन नंबर आना चाहिए। इवन नंबर मीन्स 0 2 4 6 8 आना चाहिए। यहाँ पर 4 है तो 2 से डिविजिबल हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4।
उसके बाद टू से फिर डिवाइड करेंगे, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। अब टू से तो हो नहीं सकता क्योंकि यूनिट प्लेस पे आपका वन है। थ्री से डिवाइड करते हैं, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन वन जा सेवन। अब बेटा नाइन्टी के फैक्टर फाइंड करते हैं तो नाइन्टी के करें तो टू से कट हो जाएगा, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन। अब टू से कैंसिल नहीं होगा, फाइव फोर नाइन होता है तो थ्री से कट कर दीजिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर थ्री से कट करते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव। अब आप देखिए वन ट्वेंटी से कट कर रहे हैं, वन ट्वेंटी के फैक्टर टू से कट किया हमने, टू सिक्स जा ट्वेल्व जीरो, टू थ्री जा सिक्स जीरो, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, थ्री फाइव जा फाइव वन जा। अब बेटा जो फैक्टर मिले हैं उनको यहाँ रख देते हैं। वन टू, टू टाइम्स टू है आपका, one times three, one times seven. अब इसमें नाइन्टी में one time two, two times, two times आपका थ्री और वन टाइम्स फाइव। वन ट्वेंटी में three times two, one time three, one time five. अब बेटा आपको यहाँ चेक करना है कि सबसे ज़्यादा टू किस पे मिल रहा है, क्योंकि जो हमारा प्रोसेस होता है बाई prime factorisation method से, तो उस पर चेक करते हैं कि सबसे ज़्यादा टू किस पे मिल रहे हैं। तो इस पे one two one, one two three, तो आप देखिए नंबर ऑफ टू आपके इस नंबर पे ज़्यादा है, तो इसका मतलब कि two multiply two multiply two, three times two लिख सकते हैं, बाकी टू को नहीं टच करेंगे। जिस पे ज़्यादा टू होंगे, मीन्स जिस पे ज़्यादा फैक्टर आएंगे, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, वो पहले लिखी जाएगी। अब टू का वहाँ से काम खत्म हो गया, थ्री चेक करिए, इस पे वन टाइम्स है, वन टू, इस पे टू टाइम्स है, इस पे वन टाइम्स है। इट मीन्स दैट हम टू टाइम्स थ्री लिख सकते हैं। अब देखिए फाइव इसमें दोनों में वन वन टाइम है, तो वन टाइम फाइव लिखेंगे, वन टाइम सेवन, ठीक। अब इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो L.C.M जो आपको मिलेगा टू टू जा फोर, टू जा एट, थ्री जा ट्वेंटी फोर, थ्री जा seventy two, seventy two multiply five मतलब फाइव टू जा ten, three sixty, three sixty multiply seven, seven zero, seven six जा फोर्टी टू की टू, ट्वेंटी फाइव। तो आपको जो एच सी एफ मिला वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेंटी मिल गया।
ठीक है, तो बाय prime factorisation method है ये, चेक कर लीजिए इसको। सबसे पहले प्राइम फैक्टर करना है, उसके बाद सेम ऐसे प्रोसेस से जो ज़्यादा बार दिखे वो सिर्फ राइट करना है। देखिए ओके बेटा, अभी तक हमने जो L.C.M सॉल्व किया बाय prime factorisation method से किया। अब आपका सेकेंड टाइप्स लेते हैं LCM by common divisor method. अब इस पे क्या करते हैं कि सभी नंबर्स को ऐसे कॉमा करके एक साथ लिख लेते हैं, हर नंबर के बाद कॉमा लगा देना है। 16, कॉमा 28, 40 एंड 77। अब इस पे सबसे पहले 2 से कट करना स्टार्ट करते हैं। जो नंबर, अब इस पे आपको ये नहीं, एक चीज़ मैं यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कर दूं, आपको ये डाउट नहीं होना चाहिए कि 2 से अगर हम कट करना स्टार्ट करेंगे तो सभी नंबर 2 से कट होना चाहिए, ये नहीं है। ठीक है, आप अगर एक नंबर भी अगर 2 से डिवाइड हो रही है तो आप 2 से करोगे वहां पर। ठीक, जैसे हम डिविजिबिलिटी में करते थे कि उस पर 2 से डिवाइड करने की कंडीशन है, अगर आपको यहाँ पर एक नंबर भी मिल रही 2 से डिवाइड तो आप उसको डिवाइड करोगे, प्रोसेस वहीं से स्टार्ट करोगे। 2 से करते हैं सबसे पहले, तो आप देखिए 2 एट जा सिक्सटीन कॉमा टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, जीरो। अब आप देख रहे हो यहाँ पर 77 आपका नहीं कट होगा, जो नहीं कट होगा उसको सेम वैसे ही ऊपर से रख देंगे, फिर ये लाइन ड्रा करेंगे। अब उसके बाद देखिए फिर 2 से कट हो रहा है, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा टू जीरो। फिर देखिए 77 नहीं कट हुआ, सेम वैसे हमने ऊपर से कॉपी कर दिया। फिर आप देखिए 2 से कट होगा, टू टू जा फोर, सेवन नहीं हो रहा है वैसे ही रख दीजिए, टू फाइव जा टेन वैसे ही, सेवेंटी सेवन वैसे ही। अभी आप देखिए 2 से अभी और कट जाएगा क्योंकि यहाँ पर 2 है, ठीक है, तो टू वन जा टू, सेवन फाइव, सेवेंटी सेवन, ये नहीं कट हो रही थी तो हमने सेम वैसे ही कॉपी कर लिया ऊपर से। अब उसके बाद देखिए 3 से तो कोई कट नहीं होगी, 5 से कट करते हैं तो फाइव वन जा फाइव, सेवन नहीं कट होगा, एज it is वैसे रख दीजिए। फाइव वन जा फाइव, सेवेंटी सेवन आपका नहीं कट होगा, एज it is वैसे रख दीजिए। अब 7 से कट करेंगे तो सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा और सेवन वन जा। अब आपका लास्ट में 11 मिला तो 11 से कट करोगे 1 1 1 1, जहां पर आपको 1 मिल जाए वहां पर लीव कर देंगे। अब देखिए L.C.M कैसे लिखोगे, L.C.M आप सब पूरे जितने फैक्टर हैं इनको एक जगह ऐसे राइट कर लेंगे। Two multiply one two three four, four times two है टू थ्री फोर। उसके बाद five seven and eleven, five seven and eleven. अब यहाँ पर हमने चेक किया, सब फैक्टर एक जगह लिख लिए। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, एट्टी सेवन जा फाइव हंड्रेड सिक्सटी। चेक कर सकते हो यहाँ पर एट्टी सेवन जा इलेवन। अब ये एट्टी सेवन जा का करोगे तो सेवन जीरो सेवन एट जा fifty six, multiply eleven, multiply eleven zero, eleven six जा सिक्सटी सिक्स की सिक्स, कैरी सिक्स, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, सिक्स ऐड किया सिक्सटी वन। ये आपका six thousand one hundred sixty L C M आ गया बाय division method. तो आप देखिए sixteen, twenty eight, forty, seventy seven, सबसे पहले आप इनको एक लाइन में कॉमा लगाकर हर नंबर के बाद राइट कर देंगे। फिर आप टू से कट करना स्टार्ट करेंगे, वैसे ही करते जाओगे। अगर एक नंबर भी आपकी कट हो रही है वहाँ पर तो आप टू से कट करोगे। जैसे ये स्टेप आप देखिए, यहाँ पर आपकी केवल एक नंबर टू से कट हो रही थी टू, तो हमने टू लिया यहाँ पर, टू वन जा टू। जो नहीं कट होता बाय division method में उसको एज it is ऊपर से कॉपी करके सेकेंड लाइन पे लिख देते हैं। फिर जितने आपके ये आएंगे डिवाइड उसका मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई करने में आपको सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी मिल गया। अब आप देखिए ये वाला एग्जाम्पल seventy five, two hundred fifty, two hundred twenty five, five hundred twenty five. अब यहाँ पर हमने टू से कट करना स्टार्ट किया, टू से ये नहीं कट होगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, ये भी नहीं कट होगा एज it is वैसे। फिर फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव भी नहीं कट होगा एज it is वैसे। अब यहाँ पर देखिए अब कोई और नंबर टू से नहीं कट हो सकती। हमने थ्री लिया तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन ट्वेंटी फाइव थ्री से कट नहीं होगी एज it is वैसे कॉपी कर दीजिए। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर आप देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन।
अब आप देखिए अभी भी कोई नंबर ऐसी है जो थ्री से कट होगी, नहीं है। फाइव से कट करना है, है सेवन फाइव ट्वेल्व, तो आप थ्री से कट करेंगे अभी फिर twenty five, one hundred twenty five, ये सब कट नहीं होंगे, एज इट इज वैसे ही रख देंगे। सेवेंटी फाइव आपका कट होगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। वन सेवेंटी फाइव आपका नहीं कट होगा, एज इट इज वैसे ही राइट कर देंगे। अब देखिए बेटा फाइव से आपका कट होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर आप फाइव से कट करिए, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। फिर आप फाइव से कट करिए, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, सेवन से नहीं कट होगा वैसे रख देंगे। अब आप सेवन से कट करिए, seven one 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 one, last में आपको जहां पर वन वन मिल जाए वहां से लीव कर सकते हो, छोड़ सकते हो। तो अब हमको यहाँ पर जो L.C.M मिल रहा है तो वन मीन्स टू, थ्री थ्री, तो यहाँ पर थ्री थ्री, फिर आपका five five five, three times five, फिर आपका वन टाइम्स सेवन। अब इसका मल्टीप्लाई कराएंगे तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री जा एट्टीन, एट्टीन फाइव जा नाइन्टी, नाइनटीन फाइव जा फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी फाइव जा यहाँ पर कर लेते हैं, four fifty multiply five, five zero, five five जा ट्वेंटी फाइव की फाइव, कैरी टू, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू। फिर आपका सेवन मिल रहा है, इसी में सेवन का करें तो सेवन जीरो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव की फाइव, कैरी थ्री, सेवन टू जा फोर्टीन, थ्री सेवनटीन की seven, carry one, seven to जा फोर्टीन, वन फिफ्टीन। तो बेटा आपका जो L.C.M आया वो fifteen thousand seven hundred fifty right answer आ गया आपका। ये बाय division method से H C F, sorry L.C.M होते हैं। आप देख लीजिए इसको, यहाँ पर L.C.M by common division method है एंड L.C.M 2 नंबर्स के थे, सबसे पहले उनके फैक्टर करने हैं। मीन्स अगर आपका सिंगल नंबर भी कट हो रहा है तो उस नंबर से कट होगा। टू हुआ, वैसे ही थ्री से, फिर फाइव से, सेवन से, इलेवन से, थर्टीन से। चेक कर लीजिए ये पूरा एक बार L.C.M by common division method, ठीक है, देख लीजिए।
ओके बेटा, अब आपकी Exercise 2.9 में आते हैं R.D.Sharma book की क्लास 6 में। अब वहाँ पर जो आपका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है उस पर लिखा है फाइंड द फॉलोइंग L.C.M. अब उसमें आपको L.C.M फाइंड करना है, ये आपका नहीं लिखा कि बाय prime factorisation method और division method. तो आप किसी भी मेथड से L.C.M फाइंड कर सकते हो। तो फर्स्ट नंबर आपका 48 एंड 60 है, इसका हम L.C.M फाइंड करते हैं बाय division method. तो हमने 2 से कट करना स्टार्ट किया, 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, 2 3 जा 6, 0। फिर 2 से हमने कट किया, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, 2 5 जा 10। फिर 2 से कट किया, 2 6 जा 12 और 15, क्योंकि 15 आपका 2 से नहीं कट होगा उसको वैसे ही रख देंगे। फिर देखिए यहाँ पर 2 से हमने कट किया, 2 3 जा 6, 15 नहीं कट होगा, एज इट इज वैसे। फिर आपका 3 1 जा 3, 3 5 जा 15, 5 1 जा 5, 5 1 जा 5। अब आपको जो L.C.M मिलेगा यहाँ पर चेक करिए, 1 2 3 4 टाइम्स 2 है, तो 1 2 3 4 टाइम्स 2, 1 टाइम्स आपका 3 है और 5। मल्टीप्लाई करेंगे इसका, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, 3 जा 48, 48 5 जा 240। तो ये L.C.M आपका आ गया 240। अब आपका सेकेंड नंबर क्वेश्चन है उसी में, फिर देखिए 42 63, सेम वैसे ही 2 से कट करना स्टार्ट करिए, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, 63 नहीं कट होगा, एज इट इज वैसे पुट कर दीजिए। अब 21 आपका 3 से कैंसिल होगा क्योंकि 3 की डिविजिबिलिटी होती है, sum of number is divisible by 3, 2 1 3 and 3 is divisible by 3, 3 2 जा 6, 3 1 जा 3, देन 3 7 जा 21, 3 2 जा 6, 3 1 जा 3। फिर थ्री, फिर 3 से कट किया हमने, 3 7, 3 7 जा 21, 7 1 जा 7, 7 1 जा 7। अब इसका बेटा जो L.C.M आपको मिलेगा वो यहाँ पर देखिए 1 टाइम्स 2, 2 टाइम्स 3, 1 टाइम्स 7। तो आप देखिए 2 3 जा 6, 3 जा 18 और 18 7 जा 126। तो 126 is the required answer.
अब देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन है 18 और 17 का H C F L C M find करना है। 2 से कट करेंगे, टू नाइन जा एट्टीन, सेवनटीन नहीं कट होगा, वैसे राइट कर दीजिए। फिर थ्री थ्री जा नाइन, सेवनटीन नहीं कट होगा, वैसे ही। थ्री वन जा थ्री, सेवनटीन नहीं कट होगा, सेम वैसे ही। सेवनटीन से फिर कट करिए, सेवनटीन वन जा सेवनटीन। अब L.C.M देखिए, two multiply three multiply three multiply seventeen, two three जा सिक्स, थ्री जा एट्टीन, एट्टीन मल्टीप्लाई सेवनटीन। अब यहाँ पर देखिए सेवनटीन एट जा वन ट्वेंटी सिक्स की सिक्स कैरी ट्वेल्व, सेवनटीन वन जा सेवनटीन और ट्वेल्व ऐड करोगे तो ट्वेंटी नाइन, तो two ninety six is the required L.C.M। ये आपका बाय division method है। चेक कर लीजिए आप इसको, इसके तीनों पार्ट फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ठीक है। ये फर्स्ट है, ये सेकेंड है, ये थर्ड पार्ट है। नेक्स्ट में फोर्थ पार्ट चेक करिए इसको। अब देखिए बेटा आपका फोर्थ पार्ट है fifteen comma thirty comma ninety. इसके L.C.M फाइंड करते हैं। सेम प्रोसेस, टू से स्टार्ट किया हमने, फिफ्टीन नहीं कट हो रहा, सेम वैसे ही। फिर टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन एंड टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन। फिर थ्री से कट कर रहे हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। उसके बाद फिर थ्री से कट कर रहे हैं, थ्री फाइव जा कोई कट नहीं होगा, वैसे ही पुट कर दीजिए। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव से कट किया वन वन वन, जहाँ पर वन वन आपको मिल जाए वो आपका वहाँ से लीव कर देंगे। अब जो आपके ये मिले इनका मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply three multiply three multiply five, two three जा सिक्स, थ्री जा एट्टीन, एट्टीन फाइव जा नाइन्टी, तो नाइन्टी आपका रिक्वायर्ड L.C.M आ जाएगा। इस पे देखते हैं फिफ्थ पार्ट पे fifty six comma sixty five comma eighty five. अब यहाँ पर हमने चेक किया फिफ्टी सिक्स है तो आपका टू से कट हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, ये नहीं कट होंगे एज it is वैसे ही राइट कर दो। फिर टू से कट किया, टू फोर जा एट, नहीं कट होंगे एज it is वैसे ही राइट कर दीजिए। फिर टू से टू सेवन जा फोर्टीन, नहीं कट होंगे एज it is वैसे कॉपी कर दीजिए। अब आप चेक करिए थ्री से नहीं हो सकता, फाइव से करते हैं, फाइव सेवन, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। आप सेवन से करते हैं, सेवन वन जा सेवन, थर्टीन, सेवनटीन। अब थर्टीन से आप करिए तो थर्टीन वन जा थर्टीन और सेवनटीन। फिर सेवनटीन से करिए वन वन वन। अब आपको जहाँ पर वन वन मिल रहा है वहाँ से लीप कर देंगे और L.C.M इसका ये सब मल्टीप्लाई करिए, two multiply two multiply two, one two three, multiply five, multiply seven, multiply thirteen, multiply seventeen. इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे जो आपका मल्टीप्लाई करने में आएगा वही आंसर हो जाएगा। ये इसका प्रोसेस है कि by division method. Fourth and fifth number ये है, चेक कर लीजिए इसको, फोर्थ एंड फिफ्थ नंबर दोनों क्वेश्चन चेक करिए। देखिए बेटा उसी एक्सरसाइज का सिक्स नंबर क्वेश्चन 180, 384 एंड 144। तो सेम प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, टू से कट करना, टू नाइन जा एट्टीन जीरो, टू वन जा टू, टू नाइन जा एट्टीन, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर। फिर उसके बाद टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू नाइन जा एट्टीन, वन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर टू से कट करते हैं, फोर्टी फाइव नहीं होगा as it is, two four जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन। फिर टू से कट करते हैं, फोर्टी फाइव नहीं होगा एज it is वैसे रख दीजिए, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू नाइन जा एट्टीन। फिर टू से कट करते हैं, टू फोर्टी फाइव, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, नाइन। फिर टू से कट किया, टू फोर्टी फाइव, टू सिक्स जा ट्वेल्व, नाइन। फिर आपका टू से कट होगा, टू फोर्टी फाइव, टू थ्री जा सिक्स, नाइन। अब आपका थ्री से होगा, थ्री वन जा थ्री, फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। फिर आप थ्री से करेंगे, थ्री फाइव जा वन, वन। अब फाइव से जब आप करोगे यहाँ पर तो फाइव वन, ये आपका प्रोसेस हुआ। अब इसमें देखिए मल्टीप्लाई करते हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू जा 128। अब 128 में 9 का मल्टीप्लाई कराते हैं, नाइन एट जा सेवेंटी टू की टू सेवन, नाइन टू जा एट्टीन, सेवन ट्वेंटी फाइव की फाइव टू, नाइन वन जा नाइन टू इलेवन। इलेवन फिफ्टी टू में अब हम 5 का कराते हैं, फाइव टू जा टेन वन, फाइव फाइव जा twenty five one twenty six two, five one जा फाइव टू सेवन, फाइव वन जा फाइव। तो जो आपका L.C.M आएगा बेटा वो आपका 5760 हो गया, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद 7 नंबर क्वेश्चन सेम वैसे ही 2 से कट करते हैं, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, वन थ्री फाइव, टू एट जा सिक्सटीन वन। फिर 2 से कट करते हैं, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, ये नहीं कट होगा वैसे पुट कर दिया, ये भी नहीं होगा। अब 3 से कट करते हैं, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सिक्स और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, फाइव जा फिफ्टीन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। फिर 3 से थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, फाइव, थ्री वन जा थ्री, फिर फाइव वन जा फाइव, वन जा पूरा कैंसिल हो जाएगा। इसका L.C.M जो आपका आएगा, करते हैं टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, थ्री जा thirty six, thirty six three जा one hundred eight and one hundred eight multiply fifteen. देख लीजिए one hundred eight multiply by fifteen, fifteen eight जा वन ट्वेंटी की जीरो कैरी ट्वेल्व, फिफ्टीन जीरो जीरो, ट्वेल्व ऐड किया ट्वेल्व की टू कैरी वन, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन। तो इसका जो L.C.M आया वो 1620 आया। चेक कर लीजिए आप 6 एंड 7 नंबर, ये आपके दोनों क्वेश्चन के सोल्यूशन है। अब देखिए बेटा आपका लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज का 8 नंबर, 28, 36, 45, 60। इसका L.C.M फाइंड करते हैं तो 2 से हमने कट करना स्टार्ट किया। क्यों कर रहे हैं आपको पता है कि लास्ट के यूनिट प्लेस पे आपका अगर इवन नंबर है तो आपका 2 से डिविजिबल हो जाएगा। तो टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन। फोर्टी फाइव नहीं होगा, एज इट इज वैसे रख दीजिए, 30 हो जाएगा।
फिर टू सेवन जा फोर्टीन, टू नाइन जा एट्टीन, फोर्टी फाइव नहीं हो रहा, ये फिफ्टीन। अब आपका थ्री से होगा, थ्री सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर थ्री से करते हैं सेवन वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा। अब उसके बाद फाइव से करते हैं सेवन, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव। सेवन से करते हैं वन। अब इसका L.C.M जो बेटा हम फाइंड करेंगे तो ये सब आपको एक जगह राइट कर लेना है जितने आपके डिविजिबल मिले हैं डिवाइड होने से। तो two two three three five seven. अब इसका हम मल्टीप्लाई कराएंगे तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स फाइव जा one eighty and one eighty multiply seven twelve hundred sixty. ठीक है, तो इसका मल्टीप्लाई आपने कराया तो ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी आपका रिक्वायर्ड आंसर आ गया। चेक कर लीजिए बेटा इसको, ये आपका क्वेश्चन नंबर एट था। ओके।